hycon os का एक लेटेस्ट अपडेट हमारे poco m2 pro और Miatoll devices के लिए आ चुका है, जिसमें कुछ चीज़ें आपको काफ़ी ज़्यादा एडवांस देखने को मिलती है और कुछ चीज़ें हैं जो आपको नॉर्मल देखने को मिलेगा। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे पूरा डिटेल दे दूंगा कि क्या कुछ है जो नया, जो कि आपके काफ़ी काम आ सकता है और कैसा इसका निकल के आता है कस्टमाइजेशन और परफॉर्मेंस। बस वीडियो को आपको पूरा लास्ट तक वॉच करना है और अगर आप चैनल पर नए हो तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट रहेगा, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे सेट, ताकि इस तरह के इंटरेस्टिंग अपडेट का इन्फॉर्मेशन आपको टाइम पे मिल सके। सबसे पहले आप यहाँ पे देख लो इसका चेंज लॉग, जिसमें काफ़ी कुछ चीज़ें जो मेंशन की गई है और मैं फर्स्ट टाइम इस रोम का रिव्यू लेके आया हूँ M two Pro devices के लिए। तो यहाँ पे मैं आपको सारा कुछ एक्सप्लेन करूँगा, यानी शो करने वाला हूँ कि क्या कुछ कस्टमाइजेशन देखने को मिलता है। तो चेंज लॉग को थोड़ा साइड में कर देते हैं और यहाँ पे अबाउट में इसका जो लोगो है वो थोड़ा डिफरेंट है और यूनिक सा है, जो कि मुझे अच्छा लगा। इसके साथ आपको Android 11 का सपोर्ट देखने को मिलेगा। ये जो अपडेट है 4.1 का है, जो कि ऑफिशियल है और यहाँ पे आपको मेंटेनर का नेम देखने को मिलता है। अगस्त 5 का यहाँ पे सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिलेगा। एथरस का कर्नल यूज किया गया है और इसका जो Build Date है वो है 29 का, जो कि लेटेस्ट ऑफिशियल अपडेट है। बैक की ओर चलने पे आपको मिलता है सिस्टम, जहाँ पे अपडेटर का ऑप्शन देखने को आपको मिल जाएगा, जो कि ओटी अपडेट वगैरह चेकआउट कर पाओगे। जेस्चर्स के अंदर आपको navigation bar, ringing, screenshot, power menu वगैरह का ऑप्शन देखने को मिलता है। वहीं पर अगर हम यहाँ पे नेप बार की बात करें कि नेप बार में हमें क्या कुछ कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाता है, तो यहाँ पे इन करने के बाद आपको एक नॉर्मल सा ही कस्टमाइजेशन देखने को मिलता है, इससे ज़्यादा कुछ आपको यहाँ पे दिखाई नहीं देता। बैक पे आने के बाद आपको मिलता है सिक्योरिटी। सिक्योरिटी के अंदर फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट और ऐप्स लॉक वगैरह आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आता और ऐप्स लॉक का भी आप बेनिफिट यहाँ पे ले पाओगे। डिजिटल वेलबींग, गूगल, एसेसिबिलिटी वगैरह में जो कस्टमाइजेशन मिलते हैं मैक्सिमम रोम के अंदर, वो सारे कस्टमाइजेशन आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाते हैं, जिसमें कुछ एडवांटेज आपको नज़र नहीं आता। लेकिन वहीं पे अगर हम आते हैं साउंड के प्रोफाइल के ऊपर, तो सबसे लास्ट में आपको एम आई साउंड इन्हेंसर वगैरह देखने को नहीं मिलता, ना है ड्रिक साउंड वगैरह। लेकिन यहाँ पे कॉलिंग से रिलेटेड कनेक्टिंग डिस्कनेक्टिंग का आपको फीचर्स देखने को मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पे यूज कर पाओगे कॉलिंग से रिलेटेड। डिस्प्ले पे इन करने के बाद आपको नाइट मोड, यहाँ पे स्टाइल्स एंड वॉलपेपर देखने को मिलते हैं, यहाँ पे कुछ ग्रिड और क्लॉक्स वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे, जो कि यहाँ पे आप यूज कर सकते हो। और वॉलपेपर आपको बाय डिफॉल्ट सिंपल सा देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे वॉलपेपर का एक अलग स्टोरेज दिया गया है, जहाँ से आप इसके खुद के कई सारे वॉलपेपर्स वगैरह यहाँ पे यूज कर पाओगे, जो कि काफ़ी अच्छे खासे हैं। बस इंटरनेट कनेक्शन को आपको ऑन करना पड़ेगा और इसी का एक वॉलपेपर मैं अभी फ़िलहाल यूज कर रहा हूँ, तो आप इसका यूज करो या फिर आप थर्ड पार्टी कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हो, जो कि मैं अक्सर टेलीग्राम पे शेयर करता रहता हूँ। तो आपकी मर्जी है आप कौन सा यूज करना चाहते हो। वहीं पे नीचे आने पे आपको इनेबल ब्लर्स देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे कलर पिकर देखने को मिलता है थीम के अंदर, जहाँ से आप कलर को चेंज कर सकते हो। साथ ही साथ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा टैप टू वेकअप और लॉक स्क्रीन से रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन जो कि नॉर्मल से हैं वो सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। बाकी ऑटो रोटेशन वगैरह भी आप यहाँ पे यूज कर पाओगे। रही बात बैटरी बैकअप, तो ज़्यादा तो मैंने यूज नहीं किया, बट जितना भी यूज किया है उसके हिसाब से बैटरी ओवरऑल सही है, बट थोड़ा सा और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत मुझे लगी है यहाँ पे। साथ साथ अडेप्टिव आपको बैटरी देखने को मिल जाएगा और लुक आप देख सकते हो बिल्कुल ही डिफरेंट है जो कि सही लगता है। और यहाँ पे आपको स्मार्ट चार्जिंग वगैरह भी देखने को मिलता है जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। अगर आप इसे लॉन्गर यूज करना चाहते हो और चाहते हो कि आपका फ़ोन का बैटरी इफेक्टिव ना हो ज़्यादा लॉन्ग चार्ज करने से, तो ये फीचर्स आपके काम आने वाला है। अब ये रहा इसका कस्टमाइजेशन, जहाँ पे कई सारे फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। जैसा कि यहाँ पे एफ ओ डी कस्टमाइजेशन दिया गया है, बट ये फीचर्स नहीं होता तो ज़्यादा बेटर होता, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर F O D on screen है ही नहीं, तो इसका होना और ना होना बराबर है। तो एक फालतू का एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन आपको मिलेगा। बाकी यहाँ पे अलाउ का मिल जाता है ऑप्शन, यहाँ पे प्लस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है गेमिंग मोड वगैरह जो कि आप यहाँ पे यूज कर पाओगे। बाकी यहाँ पे लॉक स्क्रीन से रिलेटेड डबल टैप पे स्लीप, स्टेटस बार वगैरह, लॉक स्क्रीन, चार्जिंग एनिमेशंस वगैरह, ए ओ डी से रिलेटेड आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। नोटिफिकेशन के अंदर रीट्रैकर आपको देखने को मिल जाता है। बाकी लेस बोरिंग और हैंड्स अप वगैरह, कलर बैकग्राउंड वगैरह भी आपको देखने को मिलेगा और नॉइज एक्टिवेशन का भी ऑप्शन मिलता है। वेकअप कंट्रोल प्लेबैक का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है मीडिया का, साथ साथ एट वर्क मीडिया बैकग्राउंड का और ब्राइटनेस स्लाइडर किस टाइप का रखना है वो भी आपको ऑप्शन दिया गया है। तो आप आर यू आई रख सकते हो या फिर आप यहाँ पे रख सकते हो ए ट्वेल्व का यानी Android 12 वगैरह का, यानी जैसा भी आपको चाहिए वैसा ब्राइटनेस स्लाइडर रख सकते हो। डेटा यूजेज वगैरह आपको मिलेगा और रो एंड कॉलम मेंटेन करने का ऑप्शन। स्टेटस बार के अंदर L T E, four G, brightness slider, colour status bar और नोटिफिकेशन ट्रैकर वगैरह देखने को मिलता है। तो ज़्यादा कस्टमाइजेशन नहीं है और ना ही वोल्टी से रिलेटेड कोई नया कस्टमाइजेशन आपको मिलता है। थीम के अंदर आप डार्क मोड वगैरह यूज कर सकते हो, तो सिंपल सा ही है। उसके बाद क्लॉक के कस्टमाइजेशन जो कि मैंने आपको शो कर दिया। डिस्प्ले के अंदर कुछ फॉन्ट्स आपको देखने को मिल जाते हैं, कुछ शेप आपको देखने को मिल जाते हैं। साथ साथ यहाँ पे जी विजुअल मोड दिया गया है जिससे आप कुछ चीज़ों को चेंज कर सकते हो जो कि नॉर्मल सा है। और वॉल्यूम के कुछ एक्स्ट्रा स्टेप वगैरह आपको देखने को मिलते हैं, तो जो भी वॉल्यूम वगैरह आपको पसंद आता है वो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। साथ साथ यहाँ पे लाइव कैप्शन वगैरह का भी ऑप्शन आपको देखने को मिलता है जो कि आजकल मैक्सिमम कस्टम रोम के अंदर हमें देखने को मिल रहा है, बट अभी फिलहाल ये ऑन नहीं हो रहा। साथ साथ यहाँ पे कस्टम हेडर का ऑप्शन मिलता है जहाँ पे आप जो भी चाहो हेडर इमेज वगैरह सेट कर सकते हो, वो चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये ऑप्शन आ गया, लेकिन अभी भी फिलहाल ऑन ऑफ नहीं हो रहा, तो इग्नोर करते हैं इसे। उसके बाद यहाँ पे Q S tiles, disco, new tint style वगैरह आपको देखने को मिलेगा जो कि ऑन ऑफ कर सकते हो। कस्टमाइजेशन के मामले में उतना ज़्यादा ह्यूज कस्टमाइजेशन नहीं मिलता, लेकिन यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें हैं जो प्लस पॉइंट देखने को मिल जाती है। जैसे कि अगर हम बात करें यहाँ पे सी पी यू थ्रोटल का, तो नो सी पी यू थ्रोटल देखने को मिला सेकेंड टाइम फुल चार्ज करने के बाद, जो कि काफ़ी अच्छा है, जिसकी वजह से आपका गेमिंग काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे होने वाला है। साथ साथ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है एफ पी एस इन्फो, जो कि गेमिंग के टाइम में आपको हेल्प करने वाला है। तो अगर आप यहाँ पे गेम प्ले करते हो तो आपको अच्छा खासा गेम प्ले देखने को मिल जाएगा, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो सेटिंग किस तरीके से है और बाकी अदर चीज़ें। तो गेमिंग जितना भी मैंने किया है ओवरऑल ठीक लगा है और आप यहाँ पे अच्छे से गेमिंग कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको गेमिंग से रिलेटेड ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। वहीं पे बाकी अदर चीज़ों की बात करें तो यहाँ पे एल वन मुझे देखने को नहीं मिला है मेरे poco m2 pro के अंदर। बाकी मैं भी आपको नोट 9 प्रो और प्रो मैक्स के अंदर एल वन देखने को मिल जाएगा, बट यहाँ पे मुझे ये मिसिंग लगा है। साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हो सिंगल कोर और मल्टी कोर का रिजल्ट जो कि काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे निकल के आता है। और ये है हमारा बैटरी ड्रेन टेस्ट, जहाँ पे आप देखोगे कि एक भी परसेंट का बैटरी ड्रॉप नहीं हुआ है। टाइमिंग है एट फोर्टी नाइन है और यहाँ पे टाइमिंग है फाइव फिफ्टी थर्टी थ्री, जिसमें फुल नाइट में जीरो परसेंट का बैटरी ड्रॉप है, लेकिन यहाँ पे सिम कार्ड भी नहीं डला हुआ था। तो कुछ ऐसे रोम होते हैं जो कि विदाउट सिम कार्ड के बैटरी ड्रॉप करते हैं, बट यहाँ पे ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे काफ़ी सही लगा कि स्टैंड बाई सही है और चार्जिंग भी यहाँ पे फुल्ली सपोर्ट करता है, तो फुल आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाएगा। तो चार्ज करने में कोई भी आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं आने वाला। और अन टू टू की बात करें तो यहाँ पे सीपीयू और अन टू टू की बात करें तो यहाँ पे इसने जो जीपीयू को अलग से डाउनलोड किया है और जीपीयू ब्लैंक हो गया है, जिसकी वजह से ये स्कोर काफ़ी कम देखने को मिलता है। लेकिन जिस तरीके से यहाँ पे सीपीयू टोटल वगैरह निकल के आता है वो सारी चीज़ें मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सही लगा है और आपके काफ़ी ये काम भी आने वाला है। और इस रोम के साथ आपको डिफरेंट टाइप का बूट एनिमेशन देखने को मिलता है, जो कि मुझे रियली में काफ़ी अच्छा लगा है। यहाँ पे आप देख सकते हो किस टाइप से आपको यहाँ पे देखने को मिलता है बूट एनिमेशन, जो कि काफ़ी डिफरेंट है बाकी अदर रोम के कंपेरिजन में, और आपको ये पसंद आने वाला है। अगर आप इसे ऑलरेडी यूज कर रहे हो तो अपना ओपिनियन जरूर शेयर करना कैसा आपको क्या कुछ देखने को मिला है। लेकिन यूज करने वाले हो तो यूज करके बाद बताना कि क्या कुछ है। एक टाइम में मुझे यहाँ पे फोर्स स्टॉप का इशू देखने को मिला था, सिर्फ और सिर्फ वन टाइम है। उसके बाद ऐसा कोई भी इशू मुझे कहीं पे भी नहीं आया इस रोम को यूज करते हुए, और रोम काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे काम करता है। तो बस यही छोटा मोटा इन्फॉर्मेशन था इस रोम के बारे में। आप अपना ओपिनियन जरूर शेयर करना और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट रहेगा भाई लाइक करो, शेयर करो, क्योंकि आपके आजकल सब्सक्राइबर और साथ साथ लाइक व्यूज कम आ रहे हैं, तो प्लीज़ भाई थोड़ा सा सपोर्ट दिखाओ, ठीक है। Bye bye.